आपका हमारी चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे किसी गनेश का मस्तफ के खटने के पीछे एक्चली में क्या कारण था दीके स्वयम परवर्म परमेश्वर स्रिकेष्ट अपने अंससे पारवती पुत्र के रूप में अवतरित हुए थे फिर उन भगवान से किष्ट का मस्तफ के शानीगरा की दिश्टी से कैसे कड़िया इस समंद्ध में वर्म बैवर्थ पुरान में एक खथा है जो आपको बताने जा रहोंगे एक बार भगवान शिव ने सुर्य देख पर कुदित होकर त्रिशूर से पढ़ार कर दिया जिसे कष्ट पुत्र सुर्य मुर्चित होकर रसेगिर पड़े अब तिमिरारी सुर्य के बिना सब जगांदकार चा गया और जगत में हाहाकार मच गया अपने पुत्र की दशा देकर महरसी कष्ट ने भगवान शिव को शाप देते हुए कहा कि आज जिस प्रकार तुम्हारे शूर से मेरे पुत्र का वक्ष विदरन हुआ है उसी प्रकार तुम्हारे पुत्र का भी सर कट जाएगा तो महर्सी कश्यप के शाप से ही सुर्य पुत्र शने की दृष्टी पढ़ते हैं शिव पुत्र गनेश का मस्तफ कट गया या फिर दूसरा जोब श्टोडी पे जालते है तो भगवान शिव ने खुद कट दिया तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट को दीजिए धन्यवाद